दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं नदियों के किनारे बसे नगर से संबंधित 25 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों जो कि परीक्षाओं में हर बार पूछे जाते हैं। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा, चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं। और 25 में से आप लोग कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना दोस्तों के साथ में। दोस्तों, अहमदाबाद किस नदी के किनारे बसा हुआ है, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन रखा गया है, तो जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा और सही उत्तर मैं आपको वीडियो के दौरान बता दूंगा। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, श्रीनगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? दोस्तों, श्रीनगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ट्राई करिए और कमेंट बॉक्स में आंसर बताने की कोशिश करिए। देखिए राइट आंसर रहेगा दोस्तों झेलम नदी के। देखिए इस नदी का वैदिक कालीन नाम क्या था दोस्तों? वितस्ता। तो ये भी आप नोट कर सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन, हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है? देखिए मैंने कुछ चुनि-, चुनिंदा क्वेश्चंस लिए हैं, तो बिल्कुल वीडियो को देखिएगा और कोई भी क्वेश्चन स्किप मत करना, बहुत मजा आएगा जब आप पूरी वीडियो देख चुके होंगे। हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है दोस्तों, हैदराबाद मुसी नदी के किनारे स्थित है, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर भाई, ये भी याद रखना है। तीसरा क्वेश्चन है, महाराष्ट्र का नासिक शहर किस नदी के किनारे स्थित है? देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा प्यारे दोस्तों गोदावरी नदी के किनारे नासिक शहर स्थित है, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर है, गुवाहाटी नगर किस नदी के किनारे बसा है? प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, देखिए गुवाहाटी नगर जो है ये ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसा हुआ है, राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। देखिए दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे एक तो गुवाहाटी, एक डिब्रूगढ़ और एक तेजपुर, ये तीनों ही एग्जाम में कई कई बार आ चुके हैं, तो तीनों याद रखना, गुवाहाटी, डिब्रूगढ़ और तेजपुर तीनों के तीनों दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसे हुए शहर हैं। ठीक है, पांचवा क्वेश्चन है, निम्न में से गंगा यमुना नदी के संगम पर कौन सा शहर बसा है? <clears throat> देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों प्रयागराज। देखिए प्रयागराज का पहला नाम इलाहाबाद था, जिसको बदल के प्रयागराज कर दिया था, ठीक है। तो गंगा यमुना नदी के संगम पर स्थित है प्रयागराज। तो राइट आंसर बी हो जाएगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर। मेरे प्यारे दोस्तों 6000 क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है, अभी इसमें एक छोटा सा बदलाव किया गया है। देखिए जो चीज़ें आपको इस PDF में मिलती थी वो तो सारी मिलने वाली है, जैसे कि history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK. Static GK तो फ्री में मिलती है, बट इसके अलावा 2023 की संपूर्ण करंट अफेयर यानी कि 6 महीने की करंट अफेयर आपको इसी PDF के साथ दी जाएगी। आप लेंगे कैसे वो मैं बता देता हूँ। अब जैसे ही पेमेंट कर देंगे इस PDF का, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, या फिर आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके भी लिंक ले सकते हैं। जैसे ही आपको लिंक मिलेगा और उस पर आप पेमेंट कर देंगे तो उस पेमेंट का स्क्रीनशॉट लेके दोबारा से इसी नंबर पे भेज देना। आपको जो फ्री वाली PDF है स्टैटिक जीके की और करंट अफेयर की, वो आपको व्हाट्सअप पर ही भेज दी जाएगी। ठीक है, समझ गए सब? तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। और ये हमारा व्हाट्सअप नंबर आपको हर एक स्लाइड में नीचे की साइड लिखा हुआ मिल जाएगा। छठा क्वेश्चन है, राजस्थान का कोटा नगर किस नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों राजस्थान का कोटा नगर किस नदी के किनारे स्थित है? तो राइट आंसर is Chambal नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा छठे क्वेश्चन का सही उत्तर। दोस्तों सातवां क्वेश्चन है, नेल्लोर शहर जो कि आंध्र प्रदेश का है, किस नदी के किनारे स्थित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा पन्नार नदी के किनारे स्थित है, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, जमशेदपुर किस नदी के किनारे स्थित है? बिल्कुल सही है, राइट आंसर is, बिल्कुल सही है दोस्तों, राइट आंसर is स्वर्ण रेखा नदी के किनारे स्थित है। और जमशेदपुर जो है दोस्तों ये झारखंड का एक शहर है और जमशेदपुर को टाटा नगर भी कहा जाता है। ये भी आप लोग जरूर नोट कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों नौवां क्वेश्चन है, कानपुर शहर किस नदी के किनारे स्थित है? कानपुर शहर दोस्तों किस नदी के किनारे स्थित है? देखिए गंगा नदी के किनारे। और गंगा नदी के किनारे कुछ महत्वपूर्ण शहर मैं बताता हूँ, आप नोट करना चाहते हैं नोट कर लेना, या फिर इस वीडियो को 2 से 3 बार देख लेना, याद हो जाएंगे। देखिए एक तरफ से स्टार्ट करते हैं। कानपुर सॉरी गंगा नदी के किनारे बसे नगर, एक तो हरिद्वार हो जाएगा, हरिद्वार, ठीक है, ऋषिकेश, बद्रीनाथ, ठीक है, हरिद्वार, ऋषिकेश, बद्रीनाथ बहुत ही महत्वपूर्ण है, हर बार आते हैं। फिर आ जाता है आपका कानपुर, पटना, वाराणसी, कानपुर, पटना, वाराणसी। फिर आ जाता है फर्रुखाबाद, कन्नौज, ठीक है, बेगूसराय, बक्सर, भागलपुर और साहिबगंज। ये सारे के सारे शहर दोस्तों गंगा नदी के किनारे बसे हुए हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चंस हर बार बनता है। दसवां क्वेश्चन है, अयोध्या किस नदी के किनारे बसा हुआ है? मेरे प्यारे दोस्तों, अयोध्या जो है ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और देखिए वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करते रहना भाई, ठीक है, दोस्तों के साथ भी शेयर करते रहना और लाइक भी करते रहना। अयोध्या दोस्तों सरयू नदी के किनारे बसा हुआ है, तो राइट आंसर is सी, ठीक है। और भी मैं बता देता हूँ, सरयू नदी के जो प्रमुख नगर जो बसे हुए हैं, जिसमें बहराइच है, सीतापुर है, गोंडा है, फिरोजाबाद है, अयोध्या मैंने बता ही दिया, ठीक है, और जी दोहिर घाट है, बलिया है, ये सभी भी दोस्तों सरयू नदी के किनारे बसे हुए नगर हैं, नोट कर सकते हैं। ग्यारहवा क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश राज्य का विजयवाड़ा शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? कृष्णा नदी के किनारे, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। और देखिए कृष्णा नदी के किनारे दोस्तों आपका सांगली जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है और विजयवाड़ा जो कि दोस्तों कहाँ पर? आंध्र प्रदेश में पड़ता है। तो राइट आंसर is B. बारहवां क्वेश्चन है, निम्न में से कावेरी नदी के किनारे बसे प्रमुख नगर कौन से हैं? तो बात कावेरी नदी की की जा रही है दोस्तों, तो इसमें जो सही आंसर रहेगा श्रीरंगपट्टनम जो कि कर्नाटक में है और तिरुचिरापल्ली जो कि तमिलनाडु में है। तो ए और बी दोनों हो जाएंगे, तो राइट आंसर डी रहेगा। बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये भी नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, उड़ीसा राज्य का राउरकेला शहर किस नदी के किनारे स्थित है? उड़ीसा राज्य का राउरकेला शहर दोस्तों किस नदी के किनारे स्थित है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? ब्राह्मणी नदी के, यानी कि ऑप्शन दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, उड़ीसा राज्य का कटक नगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा महानदी के किनारे बसा हुआ है, तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा भाई, फोर्टीन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, लुधियाना किस नदी के किनारे स्थित है? सॉरी एक मिनट दोस्तों, उड़ीसा राज्य का कटक नगर, तो कटक नगर तो महानदी के ही है, ठीक है। लुधियाना किस नदी के किनारे स्थित है भाई? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा आपका सतलुज नदी के, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ठीक है। पंजाब राज्य को ऐतिहासिक नगर लुधियाना सतलुज नदी के किनारे स्थित है दोस्तों। और देखिए चलिए छोड़, हाल तो मैं बता ही देता हूँ, जो लुधियाना दोस्तों ये बसाया गया था 1480 में, ठीक है, लोधी वंश द्वारा, ये भी नोट कर सकते हैं। सोलहवां क्वेश्चन है, तमिलनाडु राज्य का मदुरई या मदुरै नगर किस नदी के किनारे स्थित है?
वेंगई नदी के किनारे दोस्तों, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। सत्रहवां क्वेश्चन है, निम्न में नर्मदा नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है? दोस्तों नर्मदा नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा जबलपुर, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा सत्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, आगरा किस नदी के किनारे बसा है? दोस्तों आगरा किस नदी के किनारे बसा हुआ है? यमुना नदी के। और यमुना नदी के किनारे बसे हुए कुछ और प्रमुख नगर बता देता हूँ। एक तो दिल्ली आ जाएगा दोस्तों, एग्जाम में कई बार आ चुका है दिल्ली, आगरा, मथुरा और इटावा, ये आप लोग नोट कर लीजिएगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? देखिए लखनऊ जो है वो है गोमती नदी के किनारे, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। और जौनपुर भी गोमती नदी के किनारे है, सुल्तानपुर भी दोस्तों गोमती नदी के किनारे है, ये भी नोट कर लेना। दोस्तों निम्न में से सिपरा नदी या छिपरा नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है? तो उज्जैन दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर रहेगा, यानी कि B is the right answer, ये भी नोट कर लेना। कोलकाता किस नदी के किनारे बसा हुआ है? दोस्तों कोलकाता किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो राइट आंसर रहेगा हुगली नदी के किनारे, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा इक्कीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी जरूर याद रखना है। बाईसवां क्वेश्चन है, सूरत किस नदी के किनारे बसे प्रमुख शहर है? सूरत दोस्तों किस नदी के किनारे बसा प्रमुख शहर है? तो राइट आंसर रहेगा ताप्ती नदी के, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा बाईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर भाई। तेईसवां क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का ग्वालियर शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? मध्य प्रदेश का दोस्तों ग्वालियर शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो राइट आंसर इज चंबल नदी के। तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, ये भी नोट कर लेना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, गोवा की राजधानी पणजी किस नदी के किनारे स्थित है? गोवा की राजधानी पणजी दोस्तों किस नदी के किनारे स्थित है? तो राइट आंसर इज मांडवी नदी के किनारे, तो ऑप्शन हो जाएगा ए राइट आंसर चौबीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर भाई। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, अहमदाबाद किस नदी के किनारे बसा हुआ है?
दोस्तों अहमदाबाद किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो राइट आंसर इज साबरमती नदी के, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा पच्चीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। देखिए 25 में से आप लोगों ने कितने सही किए हैं ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। अयोध्या किस नदी के किनारे बसा हुआ है ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे क्योंकि वीडियो के दौरान मैंने इस क्वेश्चन को कवर कराया है। आप लोग Only Top Study App को ज़रूर डाउनलोड कर लेना, इसमें आपको फाइव स्टार की रेटिंग भी करनी है और उसके बाद में आपको करंट अफेयर की और यूट्यूब की कई फ्री PDF यहाँ से मिल जाएगी। और दोस्तों 6000 क्वेश्चन आंसर्स की जो मास्टर PDF है, अभी इसमें मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कितना ज़बरदस्त ऑफर चल रहा है। इसमें आपको स्टैटिक जीके फ्री मिल रही है, इसमें आपको 1600 करंट अफेयर 2023 की जो करंट अफेयर हमारी वो भी इसमें बिल्कुल मुफ्त दी जा रही है और प्राइस वही रखा गया है, डेढ़ सौ रुपये ही है दोस्तों। इस PDF का प्राइस नहीं बढ़ाए गए हैं, PDF को बढ़ा दिया गया है। अगर कुल मिला के मैं बात करूं, आप पेमेंट करने के बाद में हमें व्हाट्सअप नंबर पर अपना पेमेंट स्क्रीनशॉट भेज देना, आपको आठ साढ़े आठ हज़ार क्वेश्चंस भेजे जाएंगे व्हाट्सअप पर ही, अगर आप व्हाट्सअप पर PDF चाहते हैं। वैसे इस PDF का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और उस लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF ले सकते हैं। और ये व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ पर भी जा करके आप PDF ले सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ में। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन रखना ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए।